नमस्कार किसान साथियों, इस वीडियो में हम पूरी चर्चा करने वाले हैं कि आखिर अगर uttar pradesh का कोई भी महत्वाकांक्षी किसान है और वे किसान बकरी फार्म की इस योजना का फायदा लेना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बकरी पालन योजना क्या है और बकरी पालन पर सब्सिडी किस प्रकार मिलेगी। 2024 में एक नई पोजीशन के साथ sarkari yojana चालू की गई जिसमें सब्सिडी पर किसानों को लोन दिया जा रहा है और इस लोन से uttar pradesh का हर वो किसान आवेदन कर सकता है जिस किसान के पास 2 हेक्टेयर की जमीन है और कम से कम उस किसान की 18 साल की आयु है। आय की बात करें तो 15,000 रुपया कम से कम आय है, तो वे सभी किसान इस बकरी फार्म सब्सिडी योजना का फायदा ले सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कि कौन इसका आवेदन कर सकता है। तो 2024 में अगर bakri palan subsidy योजना का uttar pradesh का किसान लाभ लेना चाहते हैं तो उस किसान की आयु 18 साल कम से कम होनी चाहिए और आवेदक uttar pradesh राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। हालांकि कृषि भूमि किसान के लिए अनिवार्य नहीं है, लेकिन कृषि में कुछ अनुभव और शिक्षा का मददगार भी हो सकता है। यानी किसान के पास जमीन नहीं है फिर भी वो रेंट पर या किराए पर जमीन लेकर भी इस लोन की प्राप्ति कर सकता है। बात करते हैं कि इसकी आवेदन प्रक्रिया कैसे होगी। तो आय सहित में एक रिपोर्ट तैयार करनी होगी, जिस रिपोर्ट में परियोजना का रिपोर्ट तैयार किया जाएगा और बकरी फार्म के लिए इस योजना की रूपरेखा ऐसी बनाए जिसमें आवास की सुविधा, भोजन, स्वास्थ्य प्रबंध संबंधी विवरण में एक फाइल तैयार होगी और इसमें बजट में शामिल भी करना होगा, जिसमें लागत कितनी होगी और सालाना खर्च कितना हो रहा है और हर साल आय कितनी हो रही है, इस बारे में आपको एक परियोजना रिपोर्ट तैयार करनी होगी। उसी के आधार पर आपको लोन दिया जाएगा। ज्यादा जानकारी के लिए वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और आवेदन पत्र डाउनलोड करने के लिए uttar pradesh पशुपालन विभाग की सरकारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। uttar pradesh सरकार द्वारा योगी सरकार की ओर से पशुपालन विभाग की एक ऑफिशियल वेबसाइट जारी की गई है, वहां से आप पूरी रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। बात करते हैं कि लोन तो हमें मिल जाएगा, लेकिन इसकी सब्सिडी कितनी होगी। तो सब्सिडी सरकार की ओर से 50% लागत पर सरकार दे रही है, 50% की सब्सिडी, और शुरुआती निवेश कम होने पर सरकार की ओर से आर्थिक सहयोग और भी ले सकते हैं। तो कम ब्याज दरों पर सरकार इस पर लोन दे रही है। इसका मतलब है कि बैंक में आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, सीधा पैसा आपके बैंक खाते में जारी कर दिया जाएगा 50% सब्सिडी पर। अब हम बात करने वाले हैं कि अपने आवेदन के साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंटों को भी आप जमा करवाना होगा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने जरूरी है किसान के पास। सबसे पहला डॉक्यूमेंट है पहचान पत्र, दूसरा है भूमि का स्वामित्व विवरण, यानी आपकी जमीन है उसका भी डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अपनी रिपोर्ट तैयार है, परियोजना है वो रिपोर्ट भी होना चाहिए और आवश्यक दस्तावेज के साथ जमा भी करवानी होगी, तभी आपको लोन स्वीकृत किया जाएगा। और ये आपको पशुपालन विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर आप फॉर्म लेकर उस फॉर्म से अपने जिले में जो पशु चिकित्सा अधिकारी ऑफिस है वहां पर आपको ये फॉर्म और ये रिपोर्ट फाइल जमा करवानी होती है। अब किसान साथियों, हमारी एक सलाह है कि सही नस्ल का आपको सेलेक्ट करना चाहिए। ऐसी नस्लों पर शोध करना चाहिए जो आपके जलवायु और उद्देश्य के लिए उपयुक्त हो, चाहे वह मांस, दूध और फाइबर के लिए भी उपयुक्त हो सके। ऐसी आपको नस्ल को सिलेक्ट करना चाहिए। और बकरी फार्म के लिए आपको आवास बनाना है, यानी टिन शेड बनाना है, तो सुनिश्चित करें कि आपकी बकरियों को कठोर मौसम से बचाने और सुरक्षित और आरामदायक आश्रय मिले, ऐसा आपको अपना गुणवत्ता पूर्वक आवास की सुविधा बनानी चाहिए। ऐसे में आपको सही निवेश करके अपने बकरी फार्म के लिए सही टिन शेड बनाना चाहिए। अब बकरियों को सही पोषण भी देना जरूरी है ताकि आपकी बकरियां ताजे पानी की पहुंच के साथ संतुलित आहार भी प्रदान करें। स्वस्थ बकरियों से ही अच्छा पोषण महत्वपूर्ण होता है और बकरियों का प्रॉफिट भी किसान को ज्यादा होता है। इसलिए आप नियमित स्वास्थ्य की बकरियों की जांच भी करवाना चाहिए, उनका टीकाकरण सही समय पर करवाएं, जिससे बकरियों की हष्ट पुष्ट होगी। तो 2024 में आपको बकरी फार्म में इतना मुनाफा होगा कि आप सोच नहीं सकते। किसान साथियों, शुरुआत चाहे आप 10 बकरियों से करें या 20 बकरियों से, एक दिन आपके पास 500 बकरियां होगी और हर साल की इनकम आपके पास 20 से 25 लाख रुपया होगी। तो इतने मुनाफे वाला धंधा आपके पास अगर नहीं है तो आप इन सभी स्टेप्स को अपनाकर अपने बकरी फार्म की शुरुआत कीजिए। बकरी फार्म शुरुआत करना है, आपके पास एक भी पैसा नहीं है तो सब्सिडी सरकार की ओर से मिल रही है और लोन भी सरकार दे रही है, तो फिर देर किस बात की, आपको केवल शुरुआत करनी है और कल से ही शुरुआत करके अपने अच्छे से इस बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। गांव के किसानों के लिए इससे अच्छा विकल्प नहीं हो सकता, क्योंकि किसान अगर गांव से बिलोंग करते हैं तो उनको कृषि के साथ साथ पशुपालन ही करना चाहिए, उससे ही उनको ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है। कम समय में ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है, कम लागत पर हो सकता है और कम जमीन से ही बकरी फार्म की शुरुआत की जा सकती है। तो मेरे हिसाब से आपको ये वीडियो अच्छी तरह समझ में आ गया है। अगर आपको ये वीडियो मददगार लगा है तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अन्य महत्वाकांक्षी किसानों के साथ भी साझा करें जो किसान बकरी फार्म से जुड़ना चाहते हैं। तो आपसे यही अनुरोध करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी तरह इंफॉर्मेटिव लगा है, समझ में भी आ गया है। इस वीडियो से संबंधित कोई अन्य प्रकार की सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। नए वीडियो में उस वीडियो के उस जानकारी के साथ फिर मिलेंगे आपके बीच। तब तक के लिए किसान साथियों, जय हिंद, जय भारत।